आज यह जो तिक ने निर्दलीया आपको दिखाई दे रहे हैं यह बस्वा में जो लोग गहे हैं इनका टिकेट काट ने का जो काम किया वो पालेट साहब नहीं किया था ऐसे व्यक्ति को जो लाजैस्थान में पहले ही हादर मचा चुका है टिकेट काट करके और पार्टी को भारी नुप्सान कर चुका है ऐसे व्यक्ति के नित्रत में अगर चुनाव हुआ 2023 का तो मैं समझता हूं इससे बड़ी बुरी बात पार्टी के लिए कॉंग्रेस पार्टी के लिए कोई हो नहीं सकती है तो यह सीटे कामाने का जो दोस है वो पूरा के पूरा दोस पालेट साब का ही बनता है उन्होंने जान बूझ करके जान बूझ करके जो उनसे थोड़ा भी कोई मत्वेश रखते थे या उनकी जारधारा से सहमत नहीं थे या उनके पाले में एकदम इस्ट्रॉंगली खड़े नहीं हुए उन लोगों को टिकेट काट करके और पार्टी को भारी नुपसान पहुंचाया आप यह साब ने पालेट आपने हमारे यहां एक पांचना बांद है जो गंभीर नदीर बता हुआ है वो पांचना बांद को 2006 से रोका हुआ है अब बो तो हाई कमान को किस तरीके से फीड किया वहां पर बार बार यह यह बात पहुचा ही गही है कि निर्दलिये विधायकों की कोई जुरुत नहीं है बसपा से आने वाले जो लोग हैं उनकी कोई जुरुत नहीं है उन सब का मकसद क्या था सरकार को कमजोर करने का मकसद रहा है और ऐसे लोग जो सरकार को गिराने के लिए जिन्नोंने अपरी एडी चोटी का जोड लगा दिया वो लोग बापिस से आगर के और इस तरह का जो अभी उसमय संकट में डालने का काम किया सरकार को और निर्दलिय साथियों की वज़े से बसपा के साथियों है विदायक जो बिल्कुल डटे रहे पूरे टाइम कि 34 दिन तक लगातार साथ में रहे और सरकार को संकट से बचाया और आज उसी का प्रणाम है कि राजस्तान में बहुत मजपूर्ती के साथ सरकार चल रही है मुखमंती जी असोग गहलोज साब के नित्रत में अब जो मंतिरी परशत का विशार हुआ है उससे मुझे पूरी उमीद है कि 2023 का जो चुनाव है वो निशित रूप से कॉंग्रेस की सरकार रिपीट होगी पाइलेट साहब क्या बोलना है पाइलेट साहब तो लोगों का ट्र Green कारके बैठे हुं है कि यह बसपा में जो लोग आपा की जाकिकोette साहब नहीं किया था उन्हीं मुट enseign की पहते ही जूऄर्ब साहिए कि इनका ट्रशी के उस समय एक पाप्रानि Das पीसी सी के चीप थे और मनवानी की जनाधार वाले जो लोग थे कॉंग्रेस के उनके टिकेट काटे नतीज़ा यह हुआ कि निर्दली लड़े लेकिन आप मेडिया के माजध्यम से मैं यह जरूर कहना चाहूंगा कि ऐसे लोग जिनका टिकेट भी कट गया खुद के मेहनत से खुद के पैसे से चुनाब जीत करके आए जिसमें कॉंग्रेस पार्टी का कोई योगदान नहीं है वो लोग सबसे पहले जीतने के बाद में आकर के कॉंग्रेस के पक्ष में खड़े हो गए क्या गुना किया उन्होंने मैं समझता हूं उन्होंने कोई गुना नहीं किया वो कॉंग्रेस के कटर समर्थक कटर प्रश्ट भूमी के लोग जिन्होंने सब कुछ लगा करके तुनाब जीत के आने के बाद में पार्टी की मदद की और मैं धन्वाद देना चाहूंगा मु हर मौखे पर लोगों की जो वहनत थी वोगों का जो सबती प्रिति जो निश्टा थी उसको जरूर याद किया है। यह बात सुनकर के हमारा मन परफुलित हो जाता ह। लेकिन बार बार यह सुनने में आ रहा था कि निर्दलियों को नहीं बनाना चाहिए बस-पास आने वालों को नहीं बनाना चाहिए निर्दली साती है वो लड़े जरूर निर्दली है लेकिन वो तो है तो कॉंग्रेस के ही लोग मैंने वहां कॉंग्रेस के लिए काम किया सवाई मादवपूर में उस समय जब यहां पर 21 सीटे थी और मेरी पूतर बजु वहां पर जिलापनुक कॉंग्रेस की सारे प्रधान च हमारा टिकेट की साधार पर काटा और टिकेट काट करके जंबेरा टिकेट इसी जिस तरीके से काटा ऐसे ही और लोगों के भी टिकेट काटे जिसका खामियाजा पार्टी को उठाना पड़ा अरे भाई मैं तो लगातार यह कह रहा हूं यह सचिन पाइलेट के नित्रत में अगर 2023 का चुनाव लड़ा आज ही समझ लीजिए और मैं तो हाई कमान के पास मैं जाओंगा समय लूँगा और मैं जाकर के कहूंगा कि ऐसे व्यक्ति को जो राजस्तान में पहले ही गदर मच चुका है टिकेट काट करके और पार्टी को भारी नुक्सान कर चुका है ऐसे व्यक्ति के नित्रत में अगर चुनाव हुआ 2023 का तो मैं समझता हूं इससे बड़ी बुरी बात पार्टी के लिए कोई हो नहीं सकती है कोई नहीं आप भी जो केबिनेट विस्तार हुआ है वो बहुत सोच समझ करके हाई कमान ने भी प्रियंका गांधी जी ने राहूल जी ने सोनिया जी ने और मुखमंत्री जी ने बहुत सोच समझ करके और बैलन्स के तहत ये काम किया है और मुझे नहीं लगता है कि इसमें कोई और दूसरी गुंजाश थी सब लोगों को जहां से भी बनाया है बहुत सोच समझ करके बनाया है अब छोटी मोटी बात कहीं चल रही है तो वह एक अलग बात है जोरी लाल जी के बार बार जोरी लाल जी का बयान मैंने भी पढ़ा युद्ध ऑैसी कोई छोटी मोटी जो बात है उच्शोटी मोटी बातों फेर रही मेरे वराही कि जानने घरतेरा हैं तो उन्हों पॉझ निदो यह दिए ह हमारे जो पहली बार के विदायां के में सब्रार साब उनको मुखमत जी न अपनी टीम में लिया है, सलाकार बनाया है, उनको कैसे नहीं थी तबज्यों, जाहिता हुए जी को बनाया है, वापस बनाया है, तो उसको कैसे लगता है? कर दिया कर दिया और पहले वह किस रूप में चोड़ कर गए और अब बापिस जब हाई कमान ने और यहां से तैय हो गया तो मैं समझता हूं जो ही निर्णा हुआ है वह अच्छा ही हुआ है वह पूरा के पूरा दोस पाइलेट साब का ही बनता है उन्होंने जान बूज करके जान बूज करके जो उनसे थोड़ा भी कोई मत्वेद रखते थे या उनकी जारधारा से सहमत नहीं थे या उनके पाले में एकदम स्ट्रॉंगली खड़े नहीं हुए उन लोगों के टिकेट काट करके और पार्टी को भारी नुशान पहुंचाया पैलेट साब ने ऐसे व्यक्ति की कोई जरूत नहीं है जो मैं हो सकता मैं किसी के विचानों से सहमत नहीं हूं लेकिन पार्टी को वफादार हूं तो वफादारी का सिला उसको मिलना चाहिए कर दो